हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल kavindrabhaiya। तो आज हम पढ़ेंगे PRESENT INDEFINITE TENSE का practice exercise। इस वीडियो में हम PRESENT INDEFINITE का practice exercise करेंगे। तो चलिए देखते हैं। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में practice exercise का कॉन्सेप्ट समझाया था, तो आज हम इसका tense देखेंगे। तो पहला tense है, हम लोग बिहार में रहते हैं। हम लोग बिहार में रहते हैं। अगर आपने हमारे पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो हम लोग का हो जाएगा वी। जैसा कि हमने बताया था कि बहुवचन अगर करता रहता है तो क्रिया में ना ही एस लगता है और ना ही ई एस लगता है। तो देखिए ये हमारा हम लोग है यानी कि बहुवचन है, तो इसमें ना ही एस लगेगा ना ही ई एस लगेगा। तो हम लोग का हो जाएगा वी। रहना का होता है लिव। कहाँ? तो बिहार में, in Bihar. We live in Bihar. चलिए अगला देखते हैं, दो नंबर। दो नंबर है, वह हमेशा मेरी मदद करता है। वह हमेशा मेरी मदद करता है। तो वह का हो जाएगा ही, हमेशा का होता है ऑलवेज, और वह मेरी यानी कि एक वचन है तो इसमें एस लगेगा। तो मदद करना का होता है हेल्प, और इसमें एस जोड़ देंगे तो हो जाएगा हेल्प्स। उसके बाद मेरी का हो जाएगा मी, ही ऑलवेज हेल्प्स मी। चलिए अगला देखते हैं, तीन नंबर। तीन नंबर है, वह रोज स्कूल जाती है। वह रोज स्कूल जाती है। तो जैसा कि हमने बताया था कि अगर जाती है आता है या किसी भी वर्ड के ये जो लास्ट लेटर आता है ये हमारा वॉवेल रहता है तो हम ई एस लगाते हैं। तो देखिए वह रोज स्कूल जाती है यानी कि कोई लड़की है, स्त्रीलिंग के लिए हम सी का प्रयोग करते हैं। उसके बाद क्रिया लगाएंगे, क्रिया है जाना, उसमें ई एस जोड़ देंगे, हो जाएगा गोज। उसके बाद कहाँ जा रही है तो स्कूल, टू स्कूल रोज, तो रोज का हो जाएगा daily. She goes to school daily. चलिए अगला देखते हैं, चार नंबर। चार नंबर है इसमें, मैं रोज एक कप चाय पीता हूँ। मैं रोज एक कप चाय पीता हूँ। तो देखिए मैं का हो जाएगा आई, और चाय पीना यानी कि एक कप का रहा तो हो जाएगा take a cup of tea, यानी कि रोज यानी कि एक कप चाय पीता हूँ, एक कप चाय पीता हूँ। I take a cup of tea, मैं एक कप चाय पीता हूँ। कब? तो रोज, तो हो जाएगा रोज का daily. I take a cup of tea daily. चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है, मैं प्रतिदिन व्यायाम करता हूँ, मैं प्रतिदिन व्यायाम करता हूँ। तो मैं का हो जाएगा आई, प्रतिदिन व्यायाम करता हूँ। तो व्यायाम करना का होता है टेक एक्सरसाइज। अगर आप लोगों को इसमें से जो भी वर्ड मीनिंग नहीं पता होगा वो आप नोट कर सकते हैं। तो मैं का हो जाएगा आई, व्यायाम करना का होता है टेक एक्सरसाइज और प्रतिदिन का हो जाएगा every day. I take exercise every day. चलिए अगला देखते हैं। अगला है मैं रोज छः बजे उठता हूँ, मैं रोज छः बजे उठता हूँ। तो मैं का हो जाएगा आई, उठना का हो जाएगा गेट अप, रोज का हो जाएगा एवरी डे या आप डेली भी लगा सकते हैं। और कितने बजे? छः बजे। तो समय देता है तो हम एट का प्रयोग करते हैं, ये हमारा प्रीपोजिशन है। उसके बाद six o'clock, I get up every day at six o'clock. चलिए अगला देखते हैं छः नंबर। अगला दिया है वह हर रविवार को सिनेमा जाता है, वह हर रविवार को सिनेमा जाता है। तो देखिए ये हमारा एक वचन है तो वह का हो जाएगा ही। देखिए यहाँ पर भोवेल वर्ड आया यानी भोवेल आया है तो इसमें हम यस जोड़ेंगे तो हो जाएगा गोज। टू द सिनेमा, कहाँ जा रहा है तो सिनेमा, टू द सिनेमा. कब जा रहा है तो हर रविवार, तो हो जाएगा every Sunday. He goes to the cinema every Sunday. सात नंबर देखते हैं। सात नंबर है वे लोग आते हैं, वे लोग आते हैं। देखिए वे लोग, वे लोग बहुवचन है तो ना ही इसमें हम एस जोड़ेंगे ना ही ई एस लगाएंगे। वे लोग का हो जाएगा दे, आना का हो जाएगा कम, दे कम। चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है आठ नंबर, हम लोग यह काम करते हैं, हम लोग यह काम करते हैं। तो देखिए हम लोग यह काम करते हैं तो हम लोग का हो जाएगा वी, यह काम करते हैं करना का हो जाएगा डू, यह का हो जाएगा दिस और काम का हो जाएगा work, we do this work. चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है राधा स्कूल जाती है, राधा स्कूल जाती है तो राधा का राधा हो जाएगा, जाना इसमें हमने ई एस जोड़ दिया है तो गोज हो जाएगा। उसके बाद कहाँ जा रही है तो to school, Radha goes to school. चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है वे लोग मेरा इंतजार करते हैं, वे लोग मेरा इंतजार करते हैं। देखिए वे लोग का हो जाएगा दे, उसके बाद इंतजार करना का होता है वेट, और किसका तो मेरा, wait for me, they wait for me. इसमें ना ही एस लगेगा और ना ही ई एस लगेगा क्योंकि बहुवचन है, दे वेट फॉर मी। चलिए अगला देखते हैं ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर है हम लोग सुबह में एक्सरसाइज करते हैं यानी कि व्यायाम करते हैं, तो हम लोग का हो जाएगा वी।
व्यायाम करना का होता है टेक एक्सरसाइज। उसके बाद कब करते हैं तो सुबह में, in the morning. We take exercise in the morning. तो दोस्तों हमने इसमें इतना ही tense लिया था। तो धन्यवाद दोस्तों।